दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका भी pm kisan सम्मान निधि योजना के स्टेटस में अगर लिखता है कि पीएफएमएस बैंक स्टेटस में account details is under revalidation process with bank, अगर इस तरह से लिखता है तो आपका पैसा आएगा या नहीं आएगा, या अगर आएगा तो कब आएगा, पूरा डिटेल में बताऊंगा और ये कब तक सही हो जाएगा इस video में आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। तो चलिए video को शुरू करते हैं। और इस कारण की वजह से बहुत सारे लोगों का पेमेंट भी नहीं आया है। देख सकते हैं यहाँ पे बारहवां किस्त और तेरहवां किस्त भी पैसा नहीं आया है। बहुत सारे भाई लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारा सब कुछ सही है बट हमारे अकाउंट में पैसे नहीं आए। देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि हमारा ई के वाई सी भी हो चुका है, मतलब देख सकते हैं ई के वाई सी डन, यहाँ पे ई के वाई सी भी इनका हो चुका है, यस लिखा है। उसके बाद यहाँ पे लैंड सीडिंग में बहुत सारे लोगों का नो लिखा है, बट यहाँ पे इनका लैंड सीडिंग में भी यस लिखा है, मतलब यहाँ पे सारा कुछ सही है बट यहाँ पे पैसा ग्यारहवां किस्त और बारहवां किस्त नहीं आया है। इसी तरह से कई सारे लोगों का बहुत सारा किस्त नहीं आया है इस कारण की वजह से। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि ये क्यों ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है और ये कैसे सही होगा। तो इसके पहले मैंने इनका स्टेटस चेक किया था, तो इनके स्टेटस में आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट में मैं आपको दिखा दे रहा हूं। तो फ्रेंड इनके स्टेटस में कुछ इस तरह से दिखा रहा था, देख सकते हैं यहाँ पे लिख रहा है पीएफएमएस या बैंक स्टेटस, इसे मैं थोड़ा सा बड़ा कर दिया हूँ आपको दिखाने के लिए। तो यहाँ पर स्टेटस में देख सकते हैं लिख रहा है correction is pending at state. तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि करेक्शन is pending मतलब पेंडिंग में है एट स्टेट, स्टेट के द्वारा। तो फ्रेंड उसके दो चार दिन बाद मैंने फिर से ट्राई किया तो यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है account details is under revalidation process with bank, और इसी कारण से आपका पैसा भी नहीं आया। तो इसका मतलब क्या है कि चलिए मैं आपको बताता हूं। तो फ्रेंड इसको मैंने कॉपी कर लिया और कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं गूगल ट्रांसलेट में आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ account details is under revalidation process with bank. यहाँ पे लिख रहा है, Hindi में आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोगों को समझाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको Hindi में ट्रांसलेट कर दिया हूँ। देख सकते हैं लिख रहा है खाता विवरण बैंक के साथ पुनर्वैधीकरण प्रक्रिया के अधीन है। मतलब इसके कहने का मतलब यह है कि आपका जो खाता का विवरण है, मतलब जो भी आपका खाता का विवरण है वो बैंक के साथ फिर से रिवैलिडेट कर रहा है, मतलब फिर से जांच किया जा रहा है। सिंपल वे में समझिए कि जो भी आपका बैंक का विवरण है, मतलब नाम, पता और बैंक अकाउंट नंबर, वो बैंक के द्वारा फिर से रीवैलिडेट किया जा रहा है, मतलब जांच किया जा रहा है। और यहाँ पर फ्रेंड मैं आपको बता दूं कि इसके पहले जब पेमेंट आता था वो पेमेंट मोड अकाउंट नंबर के द्वारा पैसा आता था, मतलब पेमेंट मोड यहाँ पे अकाउंट था, अकाउंट नंबर में पैसे भेजते थे लोग और आपके अकाउंट में पैसे आ जाते थे। लेकिन यहाँ पर पेमेंट मोड अब आधार कर दिया है। आधार करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे आधार तो लिख दिया बट अकाउंट नंबर यहाँ पे लास्ट का फोर डिजिट यहाँ पे शो कर रहा है और एफएससी कोड भी शो कर रहा है। और यहाँ पे फ्रेंड मैं एक्सेप्टेड वाले का दिखा रहा हूं, तो देख सकते हैं यहाँ पे लिख रहा है PFMS bank status farmer record has been accepted by PFMS bank. और यहाँ पे अकाउंट नंबर में देख सकते हैं एन ए शो कर रहा है और पीएफएमएस रिस्पांस डेट यहाँ पे लिख लिख दिया कि पीएफएमएस रिस्पॉन्स जो डेट है अट्ठाईस नौ दो हज़ार बाईस। इसी तरह से यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट मोड तो आधार कर दिया है, बट यहाँ पर रीवैलिडेट किया जा रहा है। जब रीवैलिडेट इसका जांच प्रक्रिया पूरा हो जाएगा तो यहाँ से अकाउंट नंबर हटा दिया जाएगा, अकाउंट नंबर की जगह पे एन ए शो करेगा और पीएफएमएस रिस्पॉन्स डेट यहाँ पे शो करेगा कि किस डेट को ये जांच प्रक्रिया खत्म हो चुकी है, मतलब किस डेट को ये जांच प्रक्रिया हुई है। उसके बाद वहां पे आपकी जांच प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तो यहाँ पे एक्सेप्टेड लिख देगा और आपके अकाउंट में पैसे आने लगेंगे। और वहीं पर फ्रेंड बहुत सारे लोगों का यहाँ पे रिजेक्टेड भी हो सकता है। क्यों रिजेक्टेड होगा चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो जिन लोगों के बैंक अकाउंट के साथ डीबीटी इनेबल नहीं होगा, मतलब एनपीसीआई सर्वर पे उनका अकाउंट लिंक नहीं होगा, इस कारण की वजह से यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये आपका यहाँ पे स्टेटस में रिवैलिडेशन प्रोसेस लिख रहा है और अगर आप डर रहे हैं कि हमारा कहीं रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा, तो अगर इसको चेक करना चाहते हैं कि आपका जो बैंक अकाउंट है एनपीसीआई सर्वर पे लिंक है या नहीं लिंक है, उसको आप चेक कर सकते हैं आधार की वेबसाइट पे जाकर के। उस video का लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं आपका कौन सा बैंक अकाउंट एनपीसीआई सर्वर से लिंक है। अगर आपका वहां पे बैंक, कोई भी बैंक अगर लिंक रहता है तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। जब ये आपका जांच प्रक्रिया खत्म हो जाएगी तो आपका उस बैंक अकाउंट में जो भी वहां पे एनपीसीआई सर्वर पे लिंक रहेगा उस बैंक अकाउंट में आपका पैसा आ जाएगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर वहीं पे एनपीसीआई सर्वर से कोई भी बैंक अकाउंट वहां पे नहीं दिखाएगा, मतलब लिंक नहीं रहेगा, तो आपको अपने बैंक में जाकर के और एनपीसीआई करवा लेना होगा। एक तो फ्रेंड इस video में मैं आपको पूरा डिटेल में बता दिया हूं कि अगर आपका इस तरह से लिख रहा है तो आपको क्या करना होगा। तो चलिए इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।